नमस्कार, एनसीईआरटी गुरुजी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास सेवन की साइंस का chapter one nutrition in plants. आइए इसे देखें। In class six you learn that food is essential for all living organisms. Class six में हमने देखा है कि फूड सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए ज़रूरी है, एसेंशियल है। You also learn that carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals are components of food. Class six में हमने ये भी जाना है कि कंपोनेंट्स ऑफ फूड क्या-क्या हैं, तो वो हैं carbohydrate, protein, fat, vitamin and minerals. तो अगर आपसे पूछा जाए एग्जाम में कि what are components of food, तो आप इन पाँच चीज़ों का नाम लिख सकते हैं। These components of food are called nutrients, और इन्हीं कंपोनेंट्स ऑफ फूड को हम न्यूट्रिएंट्स भी कहते हैं। And are necessary for our body, और ये न्यूट्रिएंट्स हमारे शरीर के लिए ज़रूरी हैं, नेसेसरी हैं। All living organisms require food, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनको खाना चाहिए। Plants can synthesize food for themselves but animals including humans can not. पौधे अपना खाना खुद बना सकते हैं, सिंथेसाइज करना मतलब बनाना, प्रिपेयर करना। तो पौधे तो अपना खाना बना सकते हैं, लेकिन जो एनिमल्स हैं इंक्लूडिंग हम ह्यूमन बीइंग्स, खाना अपना खुद नहीं बना सकते। They get it from plants और एनिमल्स दैट ईट प्लांट्स। तो ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना नहीं बना सकते वो प्लांट्स पे डिपेंड होते हैं अपने खाने के लिए, या फिर दूसरे ऐसे एनिमल्स पर डिपेंड होते हैं जो प्लांट पे डिपेंडेंट हैं अपने खाने के लिए। इसे इस तरह समझें कि जो एनिमल अपना खाना खुद नहीं बना सकता है वो प्लांट के द्वारा बनाए गए खानों को खाएगा, या फिर ऐसे एनिमल्स को खाएगा जो प्लांट के द्वारा बनाए हुए खाने को खाए हुए हैं। Thus humans and animals are directly और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन प्लांट्स। इसीलिए एनिमल्स जो भी हैं इंक्लूडिंग ह्यूमन बीइंग्स, हम आदमियों को भी मिलाकर सारे डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली प्लांट्स पे डिपेंडेंट हैं अपने फूड के लिए। अभी Boojho wants to know how plants prepare their own food. अब बूझो जानना चाहता है कि पौधे प्लांट्स अपना खाना खुद कैसे बनाते हैं, तो आइए इसके बारे में जानते हैं। 1.1 Mode of nutrition in plant. Plants में खाना बनाने के क्या-क्या तरीके हैं। Plants are the only organism that can prepare food for themselves by using water, carbon dioxide and minerals. Plant अकेले ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं, अकेले ऐसे जीव हैं जो अपना खाना अपने लिए खुद बना सकते हैं। किन-किन चीज़ों का इस्तेमाल करके, तो वाटर का इस्तेमाल करके, कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करके और मिनरल्स का इस्तेमाल करके।
The raw materials are present in their surroundings. तो ये तीन जो रॉ मटेरियल्स हैं प्लांट के खाना बनाने के लिए, वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड और मिनरल्स, ये तीनों प्लांट की सराउंडिंग में, प्लांट के आसपास मौजूद होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। The nutrients enable living organisms to build their bodies, to grow, to repair damaged parts of their bodies and provide the energy to carry out life processes. तो हमने ऊपर देखा कि खाना खाने से, फूड कंज्यूम करने से हमें न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। तो ये न्यूट्रिएंट्स हमें किन चीज़ों में हेल्प करते हैं? तो ये न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी को बनाने में, हमें बड़ा करने में, अगर हमारे शरीर का कोई हिस्सा डैमेज हो गया है उसे रिपेयर करने में और हमें एनर्जी प्रोवाइड करने में ये न्यूट्रिएंट्स हेल्प करते हैं। Nutrition is the mode of taking food by an organism and its utilization by the body. तो अगर आपसे पूछा जाए कि न्यूट्रिशन क्या है, तो आप लिखेंगे कि न्यूट्रिशन वो तरीका है जिससे कोई ऑर्गेनिज्म, कोई जीव खाना खाता है, अपने शरीर के अंदर फूड को लेता है और उसकी बॉडी उसे यूटिलाइज करती है, उसी प्रोसेस को हम न्यूट्रिशन कहते हैं। ऑर्गेनिज्म ने खाना खाया और उसकी बॉडी ने उस फूड को यूटिलाइज किया, यही न्यूट्रिशन है। और न्यूट्रिशन से हमें क्या-क्या फ़ायदे होते हैं वो आप लिख सकते हैं कि न्यूट्रिशन से हमारी बॉडी बिल्ड होती है, हम बड़े होते हैं, हमारे टूटे-फूटे अंग जो हैं वो रिपेयर हो जाते हैं और हमें एनर्जी मिलती है अपने जीवन के कामों को करने के लिए, अपने लाइफ प्रोसेसेस को परफॉर्म करने के लिए। The mode of nutrition in which organisms take food themselves from simple substances is called autotrophic nutrition. तो न्यूट्रिशन का वह तरीका जिससे एक ऑर्गेनिज्म, एक जीव अपने लिए खाना खुद बनाता है कुछ साधारण सामानों का इस्तेमाल करके, उस तरीके को हम ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहते हैं। ऑटोट्रॉफिक शब्द दो शब्दों से बना है, एक है ऑटो, दूसरा है ट्रोफोस। ऑटो का मतलब होता है खुद, सेल्फ, और ट्रोफोस का मतलब होता है नरिशमेंट, पोषण। मतलब अपने लिए न्यूट्रिशन की व्यवस्था खुद करना ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन है। तो ऐसा न्यूट्रिशन कौन करते हैं? ऐसे न्यूट्रिशन प्लांट करते हैं। वो अपना खाना खुद बनाते हैं, अपने लिए न्यूट्रिशन की व्यवस्था वो खुद करते हैं, इसलिए वे ऑटोट्रॉफिक हैं। और ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो ऑटोट्रॉफिक हैं उन्हें ऑटोट्रॉफ्स कहा जाता है। Therefore plants are called autotrophs. Animals and most other organisms take in food prepared by plants. They are called heterotrophs. जानवर और दूसरे ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना खुद नहीं बना सकते, वे प्लांट के द्वारा बनाए गए फूड पे डिपेंडेंट होते हैं और ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम हेटेरोट्रॉफ्स कहते हैं और इस तरह के न्यूट्रिशन को हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कहा जाता है।
ये भी दो शब्दों से बना है, हेटेरो और ट्रोफोस। हेटेरो मतलब अदर और ट्रोफोस मतलब नरिशमेंट। तो जो नरिशमेंट दूसरे लोगों से लेते हैं उन्हें हम हेटेरोट्रॉप्स कहेंगे और उस तरह के न्यूट्रिशन को हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कहेंगे। Paheli wants to know why our body cannot make food from carbon dioxide, water and minerals like plants do. अब पहेली जानना चाहती है कि हमारा शरीर अपना खाना खुद क्यों नहीं बना सकता जिस तरह पौधे अपना खाना बनाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और मिनरल्स का इस्तेमाल करके। तो आइए इस सवाल का जवाब भी देखते हैं। Now we may ask where the food factories of plants are located. अब हमने ये जाना कि प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं, तो हम शायद ये भी जानना चाहेंगे कि प्लांट अपना खाना खुद कहाँ बनाते हैं। प्लांट की बॉडी में उनके लिए जो खाना बन रहा होता है वो कहाँ बनता है, उनकी फूड फैक्ट्रीज कहाँ हैं, whether food is made in all parts of the plant और ओनली इन सर्टेन पार्ट्स। क्या प्लांट के पूरे शरीर में खाना बनता है, प्लांट की पूरी बॉडी में खाना बनता है या फिर कुछ खास हिस्सों में ही खाना बनता है। How do plants obtain the raw materials from the surroundings. ये जो रॉ मटेरियल्स प्लांट को चाहिए, वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड और मिनरल्स, ये प्लांट अपने आसपास से कैसे ऑब्टेन करते हैं, कैसे प्राप्त करते हैं। How do they transport them to the food factories of plants. और इन रॉ मटेरियल्स को ऑब्टेन करने के बाद प्लांट इन रॉ मटेरियल को अपनी फूड फैक्ट्रीज तक किस तरह पहुंचाते हैं। तो आइए इसके बारे में जानते हैं। Section 1.2 photosynthesis, food making process in plant. अब फोटोसिंथेसिस के बारे में जानेंगे। फोटोसिंथेसिस वो तरीका है जिससे प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं। Leaves are the food factories of the plants. तो ऊपर पूछा गया था कि प्लांट्स की फूड फैक्ट्रीज कहाँ हैं, तो प्लांट की फूड फैक्ट्रीज लीव्स में होती है, पत्तों में होती है। Therefore all the raw material must reach the leaf. तो जितने भी रॉ मटेरियल्स चाहिए प्लांट को खाना बनाने के लिए, ये सारे फूड फैक्ट्रीज तक पहुँचने चाहिए, मतलब सारा रॉ मटेरियल पत्तों तक पहुँचना चाहिए। Water and minerals present in the soil are absorbed by the roots and transported to the leaves. मिट्टी के अंदर पानी और मिनरल्स मौजूद होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, जो कि प्लांट की जड़ों के द्वारा, रूट्स के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं, सोख लिए जाते हैं और फिर इन वाटर और मिनरल्स को प्लांट के पत्तों तक पहुंचाया जाता है। तो हमें सॉइल से वाटर और मिनरल्स तो मिल गए, ये वाटर और ये मिनरल मिल गया। अब कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट एयर से लेता है। Carbon dioxide from air is taken in. Plant के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड एयर से आता है, हवा से आता है, through the tiny pores present on the surface of leaves. और ये एयर जो प्लांट की बॉडी में एंटर होता है, ये भी लीव्स के थ्रू ही एंटर होता है। प्लांट के लीव्स में छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, छोटे-छोटे छेद होते हैं, जिससे होके ये कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट के लीव्स में एंटर करता है। ये सेक्शन खत्म करके हम इस बॉक्स को देखेंगे। These pores are surrounded by guard cells. तो ये पोर्स जिनसे होके प्लांट के पत्तों में कार्बन डाइऑक्साइड एंटर करता है, ये पोर्स गार्ड सेल के द्वारा प्रोटेक्टेड होते हैं, सराउंडेड होते हैं, चारों तरफ से घिरे होते हैं। Such pores are called stomata. इन पोर्स को, इन छेदों को स्टोमाटा कहा जाता है। फिगर 1.2 सी, अगर आप स्टोमाटा को देखना चाहें तो यह है फिगर 1.2 सी, स्टोमाटा की फिगर है, जिसमें आप देखेंगे ये गार्ड सेल्स हैं, ये वाले और ये वाले, और ये वो पोर है जिसके थ्रू होके एयर अंदर एंटर करता है। Water and minerals are transported to the leaves by the vessels which run like pipes through the root, the stem, the branches and the leaves. अब हमने जाना कि पत्तों में कार्बन डाइऑक्साइड लीफ के द्वारा ही एब्जॉर्ब किया जाता है, तो उसे ट्रांसपोर्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन वाटर और मिनरल्स प्लांट में जड़ों के द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है, तो उन वाटर और मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करने की ज़रूरत है लीव्स तक। तो ये ट्रांसपोर्टेशन का काम वेसल्स के द्वारा होता है, जो कि प्लांट की पूरी बॉडी में लगे होते हैं, पूरी बॉडी में रन करते हैं, उनके स्टेम से होके उनके लीव्स तक। ये पाइप की तरह के स्ट्रक्चर होते हैं जिनसे होके वाटर और मिनरल्स प्लांट की जड़ों से लेकर पत्तों तक पहुंचता है। They form a continuous path or passage for the nutrients to reach the leaf. ये वेसल एक रास्ता बनाते हैं जिससे न्यूट्रिएंट्स लीफ तक, पत्ते तक पहुंच पाता है। They are called vessels और इन रास्तों को वेसल्स कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आप इस प्लांट को देखें तो प्लांट ने सॉइल से वाटर और मिनरल लिया है। ये वाटर और मिनरल इस पाइप की तरह के स्ट्रक्चर से ऊपर को ट्रांसपोर्ट होगा और फाइनली लीफ तक पहुंचेगा। लीफ ने कार्बन डाइऑक्साइड ऑलरेडी एब्जॉर्ब कर रखा है और सनलाइट के प्रेजेंस में ये तीनों चीज़ें मिलेंगी तो लीफ खाना बनाएगा। You will learn more about transport of materials in plant in chapter 11. Chapter 11 में हम प्लांट में ट्रांसपोर्टेशन किस तरह होता है इसके बारे में और पढ़ेंगे। Paheli wants to know what is so special about leaves that they can synthesize food but other parts of the plant cannot. पहेली जानना चाहती है कि पत्तों में ऐसा क्या खास होता है कि वे खाना बना सकते हैं और पौधे के दूसरे पार्ट्स खाना नहीं बना सकते। तो आइए इसके बारे में देखेंगे। इससे पहले हम इस बॉक्स को देखते हैं। इसमें सेल के बारे में बताया गया है। You have seen the buildings are made of bricks. आपने देखा है कि बड़ी-बड़ी बिल्डिंग ईंटों से मिलकर बनती है। Similarly the bodies of living organisms are made of tiny units called cells. तो जिस तरह बिल्डिंग ईंटों से बनी होती है, उसी तरह किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी बहुत सारे सेल्स को मिलाकर बनती है। इसे आप लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी का ब्रिक समझिए। Cells can be seen only under the microscope. In cells को केवल माइक्रोस्कोप से ही देखा जा सकता है। Some organisms are made of only one cell. कुछ ऐसे भी ऑर्गेनिज्म हैं जो केवल एक ही सेल से बने होते हैं, इन्हें यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं। The cell is enclosed by a thin outer boundary called cell membrane. ये सेल एक पतली बाउंड्री से घिरा होता है जिसे हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। Most cells have a distinct centrally located spherical structure called nucleus. जितने भी सेल्स हैं उन सभी में उनकी बॉडी के सेंटर में एक डार्क तरह की चीज आपको दिखेगी जिसे हम न्यूक्लियस कहते हैं, और ये मोस्टली स्फेरिकल स्ट्रक्चर का होता है, गोलाकार होता है। The nucleus is surrounded by a jelly like substance called cytoplasm. इस न्यूक्लियस के चारों तरफ एक जेली की तरह का सब्सटेंस होता है, ये येलो वाला, जिसे हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। तो सेल के बारे में हमने तीन टर्मिनोलॉजीज देखी। एक न्यूक्लियस जो सेल के बीचों बीच लोकेटेड होता है, सेंट्रली लोकेटेड होता है, और ये न्यूक्लियस स्फेरिकल इन शेप होता है, गोलाकार होता है। सेल के चारों तरफ एक जेली लाइक सब्सटेंस होता है जिसे हम साइटोप्लाज्म कहते हैं, और सेल एक थिन मेम्ब्रेन से घिरा होता है, थिन बाउंड्री से घिरा होता है जिसे हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। आइए हम चैप्टर को कंटिन्यू करते हैं। The leaves have a green pigment called chlorophyll. तो इससे पहले क्वेश्चन ये पूछा गया था कि पत्तों में ऐसा क्या खास होता है कि केवल वही खाना बना सकते हैं और प्लांट के दूसरे पार्ट्स खाना नहीं बना सकते। तो पत्तों में ये खास ग्रीन पिगमेंट होता है जिसे हम क्लोरोफिल कहते हैं। It helps leaves to capture the energy of the sunlight. ये क्लोरोफिल पत्तों को मदद करता है ताकि पत्ते सनलाइट की एनर्जी को कैप्चर कर सकें, पकड़ सकें। This energy is used to synthesize और prepare food from carbon dioxide and water. Chlorophyll के द्वारा कैप्चर की गई सनलाइट की एनर्जी का इस्तेमाल करके ही वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेजेंस में प्लांट के लीव्स में फूड बनाया जाता है। Since the synthesis of food occurs in the presence of sunlight, it is called photosynthesis. Synthesis मतलब प्रिपेयर होना, तो खाना जो बनता है वो सनलाइट के प्रेजेंस में बनता है, इसीलिए इस प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। फोटोसिंथेसिस भी दो शब्दों से बना है, फोटो और सिंथेसिस। फोटो का मतलब है लाइट और सिंथेसिस का मतलब है बनाना या फिर कंबाइन करना, जोड़ना। So we find that chlorophyll, sunlight, carbon dioxide and water are necessary to carry out the process of photosynthesis. इस प्रोसेस को स्टडी करने के बाद हमने ये पाया कि फोटोसिंथेसिस वाले प्रोसेस को होने के लिए प्लांट के क्लोरोफिल का होना जरूरी है ताकि वे सनलाइट को कैप्चर कर सकें, जिसकी एनर्जी को बाद में इस्तेमाल किया जाएगा खाने को बनाने के लिए। सनलाइट का होना जरूरी है ताकि एनर्जी पत्तों तक पहुँच सके। कार्बन डाइऑक्साइड का होना जरूरी है और वाटर का होना जरूरी है। ये दो कंपोनेंट्स हैं जिनको मिला के फूड प्रिपेयर किया जाता है। It is a unique process on the earth. Photosynthesis एक यूनिक प्रोसेस है इस पूरी धरती पर, ऐसा कोई दूसरा नहीं जिसमें कोई ऑर्गेनिज्म अपना खाना खुद बनाता हो, और ये प्रोसेस लगभग सारे ग्रीन प्लांट्स में होता है।
The solar energy is captured by the leaves and stored in the plant in form of food. Plants के द्वारा सोलर एनर्जी को कैप्चर करके फूड बना के उसे स्टोर करके रखा जाता है। The sun is the ultimate source of energy for all living organisms. तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उन सभी के लिए जो एनर्जी का सोर्स है, ऊर्जा का स्रोत है, वो सन ही है। सारी एनर्जी सन से ही आती है। Can you imagine life on earth in the absence of photosynthesis? अगर धरती पे फोटोसिंथेसिस नहीं हो, प्लांट्स अपना खाना नहीं बनाए, तो क्या आप इस धरती पे जीवन के बारे में सोच सकते हैं? तो अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगी तो धरती पे कोई जीवन नहीं होगा, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वे सारे नहीं होंगे इस धरती पे। In the absence of photosynthesis there would not be any food. अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो हमारे पास कोई खाना नहीं होगा। The survival of almost all living organisms directly और indirectly depend upon the food made by the plants. तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वे सभी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्लांट के द्वारा बनाए गए फूड पे ही डिपेंड करते हैं। Besides, oxygen which is essential for the survival of all organism is produced during photosynthesis. Food के अलावे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के सर्वाइवल के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो है ऑक्सीजन, और ये ऑक्सीजन भी फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में ही रिलीज होता है। In the absence of photosynthesis life would be impossible on the earth. अगर फोटोसिंथेसिस नहीं हो तो धरती पे जीवन असंभव है। During photosynthesis, chlorophyll containing cells of leaves in the presence of sunlight use carbon dioxide and water to synthesize carbohydrates. Photosynthesis के समय पत्ते जिनमें क्लोरोफिल होता है वे सनलाइट के प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को यूज करके कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और इसी प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। फोटोसिंथेसिस के डेफिनेशन में भी आप इतनी चीज लिख सकते हैं। The process can be represented in an equation. इस तरह के एक इक्वेशन से इस पूरे फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को रिप्रेजेंट किया जा सकता है और ये इक्वेशन कहता है कि कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को जब हम जोड़ते हैं सनलाइट और क्लोरोफिल के प्रेजेंस में, तब हमें कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन मिलता है। इक्वेशन के लेफ्ट में हमेशा वो चीज़ें लिखी जाती हैं जो चीज़ें प्रोवाइडेड हों, और एरो के ऊपर वे चीज़ें लिखी जाती हैं जिनके प्रेजेंस में चीज़ हो रही होती है, और जो आउटपुट होता है वो राइट हैंड साइड में लिखा जाता है। यहाँ जगह की कमी के कारण इसे नीचे लिखा गया है। फोटोसिंथेसिस के क्वेश्चन में अगर आप ये डायग्राम भी बना देंगे तो बहुत अच्छा होगा। इसमें दिखाया भी वही गया है कि सनलाइट के प्रेजेंस में chlorophyll containing leaves carbon dioxide ले रहा है, ऑक्सीजन छोड़ रहा है और रूट से वाटर और मिनरल्स एब्जॉर्ब कर रहा है। Diagram showing photosynthesis.
During the process oxygen is released. Photosynthesis के प्रोसेस में ऑक्सीजन बाहर निकलता है। The presence of starch in leaves indicate the occurrence of photosynthesis. Starch is also a carbohydrate. पत्ते में स्टार्च पाया जाता है और स्टार्च एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है, जिससे हमें यह पता चलता है कि फोटोसिंथेसिस पत्ते में हुआ है। Boojho has observed some plants with deep red, violet और ब्राउन लीव्स। बूझो ने कुछ ऐसे भी प्लांट्स देखे हैं जिसके पत्ते रेड, वायलेट या ब्राउन थे। He wants to know whether these leaves also carry out photosynthesis. Boojho जानना चाहता है कि क्या जो पत्ते हरे नहीं हैं, लाल, ब्राउन या वायलेट कलर के हैं, क्या वे भी फोटोसिंथेसिस करते हैं? तो आंसर है कि हाँ करते हैं। आइए हम आगे इन एक्टिविटीज़ में देखेंगे कि वे कैसे फोटोसिंथेसिस करते हैं। Activity 1.1, take two potted plants of the same kind, keep one in the dark or in a black box for 72 hours and the other in sunlight. एक ही तरह के दो गमले वाले पौधे लीजिए, एक को अंधेरे में या फिर एक काले बक्से में रखिए 72 आवर्स के लिए और दूसरे को सनलाइट में रखिए, धूप में रखिए। Perform iodine test with the leaves of both the plants as you did in class 6। Class 6 में हमने जिस तरह आयोडीन टेस्ट किया था, इन दो पौधों के पत्तों के साथ वही आयोडीन टेस्ट करना है। आयोडीन टेस्ट में हम उसके पत्तों पर आयोडीन की ड्रॉप्स गिराते थे, तो वैसा यहाँ भी करेंगे और अपने ऑब्जर्वेशन को, अपने रिजल्ट को रिकॉर्ड करेंगे अपनी नोटबुक में। Now leave the pot which was earlier kept in the dark in the sunlight for 3 to 4 days and perform the iodine test again on its leaves. जिस पॉटेड प्लांट को डार्क में रखा गया था उसे 3-4 दिन के लिए सनलाइट में रखेंगे और फिर से आयोडीन टेस्ट परफॉर्म करेंगे और अब की बार जो हमें ऑब्जर्वेशन मिला है उसे भी अपनी नोटबुक में रिकॉर्ड करेंगे। The leaves other than green also have chlorophyll. इस टेस्ट को परफॉर्म करके हमें ये पता चलेगा कि वे पौधे जो हरे नहीं होते उनके अंदर भी क्लोरोफिल होता है। The large amount of red, brown and other pigments mask the green colour. जो पत्ते लाल या दूसरे रंग के होते हैं उनमें जो दूसरा रंग है वो भारी पड़ता है और हरे रंग को मास्क कर देता है, छुपा देता है। Photosynthesis take place in these leaves also. तो जो पत्ते हरे रंग के नहीं हैं, जो कलर्ड लीव्स हैं, उनमें भी फोटोसिंथेसिस होता है। You often see slimy green patches in ponds और स्टैग्नेंट वाटर बॉडीज। हमें तालाब में या फिर ऐसे पानी में जो रुका हुआ है हरे हरे धब्बे दिखाई देते हैं। These are generally formed by the growth of organisms called algae. ये हरे धब्बे एक ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ के कारण फॉर्म होते हैं जिसका नाम एल्गी है। Can you guess why algae are green in colour? क्या आप सोच सकते हैं कि ये एल्गी हरा क्यों दिखता है?
They contain chlorophyll which gives them the green colour. इस एल्गी में क्लोरोफिल होता है जिस कारण ये हरा दिखता है, ग्रीन कलर का दिखता है। Algae can also prepare their own food by photosynthesis. Algae भी अपना खाना खुद बना सकते हैं फोटोसिंथेसिस करके। Synthesis of plant food other than carbohydrate. Plant carbohydrate के अलावे जो दूसरे फूड हैं उसको कैसे सिंथेसाइज करता है, कैसे बनाता है, उसके बारे में। You have just learn that plants synthesize carbohydrate through the process of photosynthesis. हमने अभी अभी देखा है कि प्लांट फोटोसिंथेसिस करके कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। The carbohydrates are made up of carbon, hydrogen and oxygen. Carbohydrate तीन चीज़ों से बना होता है, पहला कार्बन, दूसरा हाइड्रोजन और तीसरा oxygen. These are used to synthesize other components of food such as proteins and fats. ये कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन फूड के अलग-अलग कंपोनेंट्स को प्रिपेयर करने में हेल्प करते हैं, जैसे कि प्रोटीन और फैट भी इन्हीं कंपोनेंट से मिलकर बनते हैं। But proteins are nitrogenous substance which contains nitrogen. लेकिन प्रोटीन जो है वो नाइट्रोजनस सब्सटेंस है, प्रोटीन में नाइट्रोजन होता है, प्रोटीन नाइट्रोजन कंटेन करता है, रखता है। From where do the plants obtain nitrogen. अब क्वेश्चन है कि प्लांट फोटोसिंथेसिस करके कार्बोहाइड्रेट बनाता है, लेकिन प्रोटीन्स में जो नाइट्रोजन पाया जाता है वो प्लांट के पास कहाँ से आता है? प्लांट नाइट्रोजन कहाँ से लाते हैं, कहाँ से पाते हैं? Recall that nitrogen is present in abundance in gaseous form in the air. हमारे एयर में नाइट्रोजन का बहुत सारा प्रेजेंस है, बहुत सारा नाइट्रोजन है हमारे एयर में। However plants can not absorb nitrogen in this form. बहुत सारे नाइट्रोजन के एयर में मौजूद होने के बावजूद भी प्लांट्स नाइट्रोजन को एयर से एब्जॉर्ब नहीं कर सकते। प्लांट को नाइट्रोजन सॉल्युबल फॉर्म में चाहिए होता है, घुले हुए फॉर्म में चाहिए होता है। वे एयर से केवल कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। Soil has certain bacteria that convert gaseous nitrogen into a usable form and release it into the soil. मिट्टी में कुछ ऐसे बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो कि एयर में प्रेजेंट गैसियस नाइट्रोजन को, नाइट्रोजन जो गैस के फॉर्म में प्रेजेंट है उसको सॉल्युबल फॉर्म में, यूजेबल फॉर्म में, जिसे यूज किया जा सके, उस फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं और मिट्टी में छोड़ देते हैं, मिट्टी में रिलीज कर देते हैं। These are absorbed by the plants along with water. और यही वो नाइट्रोजन है जो प्लांट्स के द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है। प्लांट जब सॉइल से वाटर एब्जॉर्ब कर रहा होता है तो साथ-साथ ये सॉल्युबल नाइट्रोजन भी, घुला हुआ नाइट्रोजन भी एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। Also you might have seen farmers adding fertilizers rich in nitrogen to the soil. आपने देखा होगा कि किसान मिट्टी में कुछ ऐसे फर्टिलाइजर्स मिलाते हैं जो नाइट्रोजन में रिच होते हैं। सॉइल के नाइट्रोजन कंटेंट को बढ़ाने के लिए वे इस तरह के फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल करते हैं, इस तरह की खाद का इस्तेमाल करते हैं। In this way the plants fulfil their requirements of nitrogen along with the other constituents.
और प्लांट्स इस तरह से अपने नाइट्रोजन के रिक्वायरमेंट्स को पूरा करते हैं बाकी चीज़ों के साथ साथ। एयर, वाटर, सनलाइट, इन सभी चीज़ों के साथ साथ नाइट्रोजन भी उन्हें सॉइल से ही मिलता है। Plants can then synthesize protein and vitamins. इस नाइट्रोजन को पाने के बाद प्लांट अब प्रोटीन और विटामिन भी बना सकते हैं, सिंथेसाइज कर सकते हैं। Other modes of nutrition in plants. Plants में न्यूट्रिशन के और क्या तरीके हैं उसके बारे में जानेंगे। एक तो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन है, प्लांट अपना भोजन खुद बनाता है और खुद ही उसे कंज्यूम करता है और स्टोर करके भी रखता है। इसके अलावे प्लांट्स को भोजन मिलने के और क्या तरीके हैं इसके बारे में। There are some plants which do not have chlorophyll. कुछ ऐसे भी प्लांट्स हैं जिनके पास क्लोरोफिल नहीं होता है। जरूरी नहीं है कि ये लाल या ब्राउन पत्ते वाले प्लांट हों। लाल और ब्राउन पत्ते वाले प्लांट्स में क्लोरोफिल हो सकता है, लेकिन कुछ ऐसे प्लांट हैं जिनमें वास्तव में क्लोरोफिल नहीं होता। They cannot synthesize food. तो वैसे प्लांट अपना खाना खुद नहीं बना पाते हैं। How do they survive and from where do they derive nutrition. तो उस तरह के पौधे किस तरह सर्वाइव कर पाते हैं और उन्हें उनका भोजन, उनका न्यूट्रिशन कहाँ से मिलता है। Like human and animals, such plants depend on food produced by other plants. तो जिस तरह जानवर और ह्यूमन बींग्स दूसरे ऐसे पौधों पर डिपेंडेंट हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं, वे पौधे भी जो खाना नहीं बना पाते उन्हीं खाना बनाने वाले पौधों पर, फोटोसिंथेसिस करने वाले पौधों पर ही डिपेंड हो जाते हैं। They use the heterotrophic mode of nutrition. उनमें भी हेटेरोट्रॉपिक मोड होता है न्यूट्रिशन का, वे भी दूसरे प्लांट से भोजन प्राप्त करते हैं। Look at figure 1.5। Figure 1.5 हमें नीचे मिलेगा, ये वाला फिगर। ये एक बड़ा सा प्लांट है और इस पे जो पीले पीले आपको पैचेस दिख रहे हैं, ये एक हेटेरोट्रॉपिक प्लांट है जिसके पास अपना क्लोरोफिल नहीं होता और ये इस ग्रीन वाले प्लांट के ऊपर डिपेंडेंट है। Do you see a yellow very branched structure twining around the stem and branches of a tree? इसमें आपको ये घुमावदार जालीनुमा पीले कलर का जो स्ट्रक्चर दिख रहा है जो इस पेड़ के स्टेम से लीव्स तक फैला हुआ है। This is a plant called Cuscuta, या फिर इसे हिंदी में अमरबेल कहते हैं। It does not have chlorophyll. इस प्लांट के पास अपना क्लोरोफिल नहीं होता। अब चूंकि क्लोरोफिल नहीं होता इसलिए वो फोटोसिंथेसिस भी नहीं कर पाता। It takes readymade food from the plant on which it is climbing. ये उस प्लांट से अपना फूड डिराइव करता है जिस पे ये चढ़ता है, क्लाइंब करता है। The plant on which it climbs is called host. जिस पौधे पर ये प्लांट चढ़ता है, क्लाइंब करता है, उस प्लांट को होस्ट प्लांट कहते हैं। तो यहाँ जो ये ग्रीन कलर्ड प्लांट है वो होस्ट प्लांट है और ये जो येलो वाली चीज़ें हैं वे गेस्ट हैं।
Since it deprives the host of valuable nutrients, Cuscuta is called parasite. जिस प्लांट पे कैस्कटा क्लाइंब करता है वह उसके न्यूट्रिएंट्स को चूसता है, डिप्राइव करता है, उसे कम करता है, इसलिए इसे पैरासाइट कहते हैं, जो दूसरे पर डिपेंड होते हैं। जैसे कि मच्छर एक पैरासाइट है जो हमारी शरीर से खून चूसता है, उसी तरह ये कैस्कटा दूसरे ट्री से न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करता है। Are we and other animals also a kind of parasite? क्या हम और जो दूसरे एनिमल हैं वो भी एक तरह के पैरासाइट हैं? You should think about it and discuss with your teacher. आप इसके बारे में सोचिए और अपने टीचर से डिस्कस कीजिए। Paheli wants to know whether mosquitoes, bedbugs, lice and leeches that suck our blood are also parasites. Paheli जानना चाहती है कि क्या ये जो कीड़े हैं जो दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं, हमारा खून चूसते हैं, क्या वे भी पैरासाइट हैं? तो हाँ, ये पैरासाइट हैं। Have you seen or heard of plants that can eat animals? क्या आपने ऐसे प्लांट्स के बारे में सुना है जो कि जानवरों को खाते हों? There are a few plants which can trap insects and digest them. कुछ ऐसे भी प्लांट्स हैं जो कि कीड़ों को पकड़ सकते हैं और उन्हें पचा सकते हैं। Is it not amazing? तो क्या यह गजब नहीं है कि प्लांट्स इंसेक्ट को पकड़ के उन्हें डाइजेस्ट कर सकें? Such plants may be green और ऑफ सम अदर कलर। ये प्लांट्स हरे भी हो सकते हैं या फिर कोई दूसरे रंग के भी हो सकते हैं। Look at the plant in figure 1.6। ये प्लांट है फिगर 1.6 में, इसे पिचर प्लांट कहते हैं। The pitcher like और jug like structure is the modified part of leaf. तो इस प्लांट में जो जग की तरह बना हुआ एक स्ट्रक्चर आपको दिखेगा, ये पत्ते का ही एक मॉडिफाइड पार्ट है। पत्ता ही बदलते बदलते इस जग की तरह का आकार ले लेता है। पहले ये लीफ की तरह होता है, फिर धीरे धीरे ये एक जग की तरह बन जाता है। The apex of the leaf forms a lid. तो इस लीफ का जो सबसे ऊपरी हिस्सा होता है वो एक ढक्कन बनाता है कि अगर इस जग रूपी स्ट्रक्चर में कोई इंसेक्ट एंटर करे तो ये ढक्कन बंद हो जाए और इंसेक्ट अंदर ही ट्रैप्ड रह जाए, फंसा रह जाए। Which can open and close the mouth of the pitcher. तो ये ढक्कन इस पिचर का, इस जग का मुंह खोल या बंद कर सकता है। Inside the pitcher there are hair which are directed downwards. इस पिचर के अंदर कुछ बाल की तरह के स्ट्रक्चर होते हैं जो नीचे की तरफ झुके हुए होते हैं। When an insect lands in the pitcher, the lid closes and the trapped insect gets entangled into the hair. जब कीड़ा इस पिचर में एंटर करता है तो उस पिचर का ढक्कन बंद हो जाता है और कीड़ा उसके अंदर फंस जाता है और ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर, बाल की तरह का स्ट्रक्चर, कीड़े को ट्रैप करने में, पकड़ने में हेल्प करता है। The lid closes and the insect is trapped. The insect is digested by the digestive juices secreted in the pitcher and its nutrients are absorbed. कीड़ा जब पिचर में फंस जाता है, जग लाइक स्ट्रक्चर में फंस जाता है, तो उसके अंदर से डाइजेस्टिव जूसेस निकलते हैं। ऐसे जूस जो फूड को पचाने के काम आते हैं, वे कीड़े को डाइजेस्ट करते हैं और फिर जो न्यूट्रिएंट्स निकलता है वो प्लांट एब्जॉर्ब कर लेता है।
Such insect eating plants are called insectivorous plant. तो इस तरह के जो कीड़ों को खाने वाले पौधे हैं उन्हें इंसेक्टिवोरस प्लांट कहा जाता है, ऐसे प्लांट जो इंसेक्ट को खाते हों। Is it possible that such plants do not get all the required nutrients from the soil in which they grow? तो क्या यह संभव है कि ऐसे पौधे जो कीड़ों को खाते हैं उन्हें मिट्टी से पूरा न्यूट्रिएंट नहीं मिलता होगा, इसलिए वो कीड़ों को खाकर अपने न्यूट्रिशन की भरपाई करते होंगे? तो हाँ, ये संभव है और ये सही भी है। Boojho is confused if the pitcher plant is green and carries out photosynthesis, then why it feed on insects? बूझो सोच रहा है कि अगर पिचर प्लांट ग्रीन है और फोटोसिंथेसिस भी करता है तो उसे कीड़ों को पकड़ के खाने की क्या ज़रूरत है। तो बात ऐसी है कि फोटोसिंथेसिस से इस प्लांट की पूरी न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट, पूरा फूड रिक्वायरमेंट पूरा नहीं होता, इसलिए इसे कीड़े पकड़ के खाने होते हैं ताकि वो सर्वाइव कर सके। तो ये था इंसेक्टिवोरस प्लांट्स के बारे में। अगला है सेक्शन 1.4 सेपरोट्रॉप्स। सेपरोट्रॉप्स ऐसे पौधों को कहते हैं, ऐसे प्लांट्स को कहते हैं जो सड़े गले चीज़ों पे पैदा होते हैं और वहाँ से अपना न्यूट्रिशन डिराइव करते हैं। तो आइए इनके बारे में देखें। You might have seen packets of mushrooms sold in the vegetable market. आपने सब्जी के बाजार में मशरूम के पैकेट्स बिकते देखे होंगे कुछ इस तरह के। You may have also seen fluffy umbrella like patches growing in moist soils और on rotting wood during the rainy season. बरसात के समय में सड़ी लकड़ी पर या भीगी मिट्टी पर आपको छत्ते की तरह का एक प्लांट ग्रो करता हुआ दिखाई देता होगा। Let us find out what type of nutrients they need to survive and from where they get them. आइए जानते हैं कि इस तरह के पौधे जो मशरूम है वे अपना न्यूट्रिएंट्स कहाँ से पाते हैं और कैसे सर्वाइव कर पाते हैं। Boojho wants to know how these organisms acquire nutrients. Boojho जानना चाहता है कि ये ऑर्गेनिजम्स जो सड़ती हुई लकड़ी पे पैदा होते हैं उन्हें न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलता है। They do not have mouths like animal do. उनके पास मुंह भी नहीं होते जैसे जानवरों के होते हैं। They are not like green plants as they lack chlorophyll and can not make food by photosynthesis. ये ग्रीन भी नहीं होते, उजले कलर के होते हैं। सो मोस्ट प्रोबेबली इनके पास क्लोरोफिल नहीं है और ये फोटोसिंथेसिस करके अपना खाना खुद नहीं बना सकते। इनके पास माउथ भी नहीं है एनिमल्स के जैसे, तो इनका न्यूट्रिशन का रिक्वायरमेंट कैसे पूरा होता है। Activity 1.2। Take a piece of bread and moisten it with water. एक ब्रेड का टुकड़ा लीजिए और इसे पानी से भिगो दीजिए। Leave it in a moist warm place for 2 to 3 days और until fluffy patches appear on them.
ब्रेड को भिगोकर एक गर्म जगह पे उसे दो तीन दिन के लिए छोड़ दीजिए। दो तीन दिन बाद आपको उस पर कुछ धब्बे दिखाई देंगे। What is the colour of these patches? तो इन धब्बों का रंग क्या है? Observe the patches under a microscope और अ मैग्नीफाइंग ग्लास। इन धब्बों को एक माइक्रोस्कोप या फिर एक मैग्नीफाइंग ग्लास से देखने की कोशिश कीजिए। Write down your observation in the notebook. आपने जो भी देखा उसे अपनी कॉपी में लिखिए। You will see cotton like threads spread on the piece of bread. जब आप इसे माइक्रोस्कोप या फिर मैग्नीफाइंग ग्लास से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि रुई के धागों की तरह की कोई चीज़ पूरे ब्रेड पे बिखरी हुई है। कुछ इस तरह से माइक्रोस्कोप से देखने के बाद these organisms are called fungi. In organisms को हम फंगाई कहते हैं। They have a different mode of nutrition. इनमें जो न्यूट्रिशन का मोड होता है, न्यूट्रिशन एक्वायर करने का जो तरीका होता है वो अलग है। They absorb the nutrients from the bread. तो ये जो फंगाई है वो ब्रेड से अपना न्यूट्रिशन लेता है। This mode of nutrition in which organisms take in nutrition from dead and decaying matter is called saprotrophic nutrition. तो सेप्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन की ये डेफिनेशन है कि ऐसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन का ऐसा तरीका जिसमें ऑर्गेनिज्म मरे हुए या सड़ रहे मैटर से, सड़ रही चीज से अपना न्यूट्रिशन एक्वायर करता है, न्यूट्रिशन लेता है, न्यूट्रिएंट्स लेता है, उस मोड ऑफ न्यूट्रिशन को हम सेप्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कहते हैं। Such organisms with saprotrophic mode of nutrition are called saprotrophs. और उस तरह के ऑर्गेनिज्म जो सेप्रोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को परफॉर्म करते हैं उन्हें हम सेप्रोट्रॉप्स कहते हैं। उस प्रजाति को सेप्रोट्रॉप्स कहते हैं। Fungi also grow on pickles, leather, clothes and other articles that are left in hot and humid weather for long time. Fungi इन चीज़ों पे भी ग्रो कर सकता है, अचार पे, लेदर पे, कपड़ों पे, अगर इन्हें गर्म और ह्यूमिड वेदर में छोड़ दिया जाए, पानी वाले वेदर में छोड़ दिया जाए तो वहाँ फंगाई ग्रो कर जाएगा। During the rainy season they spoil many things. बरसात के मौसम में ये फंगाई बहुत सारी चीज़ों को ख़राब कर देता है। Ask your parents about the menace of fungi in your house. अपने पेरेंट्स से पूछिए कि फंगाई ने आपके घर में क्या उत्पात मचाया है, फंगाई से आपको क्या तकलीफ होती है, अपने पेरेंट्स से पूछिए। The fungal spores are generally present in the air. Spores बीज को कहते हैं, तो फंगाई पैदा करने वाले जो स्पोर्स हैं, जो ऐसे बीज की तरह की चीज़ हैं जो फंगाई जनरेट कर सकते हैं, फंगाई को पैदा करते हैं, वे हवा में होते हैं। जब उन्हें अप्रोप्रिएट कंडीशन मिलता है, हॉट एंड ह्यूमिड वेदर मिलता है, तो वे ऑटोमेटिकली वहाँ लैंड करते हैं और वहाँ पे फंगाई ग्रो कर जाता है। तो वही बात कि the fungal spores are generally present in the air, they land on wet and warm things, they germinate and grow.
जब उन्हें सुइटेबल कंडीशन मिलता है, भीगी और गर्म चीज़ मिलती है, वहाँ पे वे स्पोर्स, वे बीज वहाँ पे लैंड कर जाते हैं और वहाँ फंगाई ग्रो कर जाता है। Now can you figure out how we can protect our things from getting spoiled? क्या अब आप सोच सकते हैं कि हम अपनी चीज़ों को खराब होने से किस तरह बचा सकते हैं इस फंगाई से? Some organisms live together and share both shelter and nutrients. कुछ ऑर्गेनिज्म साथ साथ रहते हैं, ये घर भी शेयर करते हैं, जहाँ वे रहते हैं उस चीज़ को शेल्टर कहते हैं। तो दोनों ऑर्गेनिजम्स अपना घर भी शेयर करते हैं और जो खाना है, जो न्यूट्रिएंट्स हैं, वो भी शेयर करते हैं। तो इस तरह के रिलेशनशिप को सिम्बायोसिस कहते हैं। This relationship is called symbiosis. जब दो ऑर्गेनिज्म साथ साथ रह रहे हों, शेल्टर और न्यूट्रिएंट्स शेयर कर रहे हों, तो उस तरह के ऑर्गेनिजम्स के रिलेशनशिप को हम सिम्बायोसिस कहेंगे। For example, certain fungi live inside the roots of plants. कुछ ऐसी भी फंगाइज हैं जो पेड़ के जड़ों में रहती हैं। The plants provide nutrients to the fungus and in return the fungus provide water and certain nutrients. पौधे की जड़ में जब फंगाई होता है तो पौधा उसे न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है और फंगस पौधे को वाटर प्रोवाइड करता है। तो इस रिलेशनशिप से दोनों को फ़ायदा होता है, प्लांट को वाटर मिल जाता है, फंगाई को फूड मिल जाता है। ऐसे ही एक रिलेशनशिप को हम सिम्बायोसिस कहेंगे। In organisms called lichens, a chlorophyll containing partner, which is an alga and a fungus, live together. Lichen एक तरह का एल्गा है, एल्गा सिंगुलर होता है और एल्गी प्लूरल है। उसी तरह फंगस सिंगुलर है और फंगाई प्लूरल है। बहुत सारे फंगस को मिला के फंगाई बनेगा और बहुत सारे एल्गा को मिला के एल्गी बनेगा। तो एक एल्गा जिसका नाम लाइचेंस है, इसके पास क्लोरोफिल होता है और इसका एक सिम्बायोटिक रिलेशन है, सिम्बायोसिस वाला रिलेशन है एक फंगस के साथ। ये दोनों साथ में रहते हैं। The fungus provides shelter, water and minerals to the alga and in return the alga prepares and provides food to the fungus. जो फंगस है वो एल्गा को घर देता है, शेल्टर देता है, पानी देता है और मिनरल्स भी देता है, जिसे यूज़ करके एल्गा फूड बनाता है और वो फूड फंगस को भी शेयर करता है। तो लाइचेंस का फंगस के साथ ये जो रिलेशनशिप है इसे हम सिम्बायोसिस वाला रिलेशन कहेंगे या फिर इसे सिम्बायोटिक रिलेशन कहते हैं। अगला है section 1.5, how nutrients are replenished in the soil. Replenished का मतलब वापस आना। तो पौधे हमेशा सॉइल से न्यूट्रिएंट्स खींच रहे होते हैं, मिनरल्स, वाटर ले रहे होते हैं लगातार। तो ये सॉइल में वापस कैसे आता है, रिप्लेनिश कैसे होता है, इसके बारे में। Have you seen farmers spreading manure और fertilizers in the fields और gardeners using them in lawns और इन पॉट्स?
आपने किसानों को देखा होगा खेत में खाद छींटते हुए, फर्टिलाइजर स्प्रेड करते हुए, या फिर गार्डनर्स को देखा होगा बगीचे में या फिर लॉन में या गमलों में खाद डालते हुए। Do you know why this is done? क्या आपको पता है कि ये क्यों किया जाता है? You learn that plants absorb mineral and nutrients from the soil. हमने जाना है कि प्लांट मिनरल्स वे वाटर के साथ एब्जॉर्ब करते हैं सॉइल से। So their amount in the soil keep on declining. तो मिनरल्स का जो अमाउंट है सॉइल में वो लगातार घटता जाता है। Fertilizers and manures contain nutrients such as nitrogen, potassium, phosphorus etc. Fertilizers जो सॉइल में डाले जाते हैं उसमें ये नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस होता है। These nutrients need to be added from time to time to enrich the soil. In nutrients को समय-समय पे मिट्टी में मिलाया जाता है ताकि मिट्टी को फिर से एनरिच किया जा सके, फिर से मिनरल भरा जा सके मिट्टी में। We can grow plants and keep them healthy if we can fulfil the nutrient requirements of the plant. हम पौधे उगा सकते हैं और उन्हें हेल्दी भी रख सकते हैं अगर हम उनके न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट को पूरा करते रहें तो। Usually crop plants absorb a lot of nitrogen and the soil becomes deficient in nitrogen. आमतौर पे जो फसल वाले पौधे होते हैं जैसे धान, गेहूं, वे बहुत सारा नाइट्रोजन एब्जॉर्ब करते हैं जिससे मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी हो जाती है, डिफिशियंसी हो जाती है। You learn that though nitrogen gas is available in plenty in air, plants can not use it in the manner they can use carbon dioxide. हालांकि हवा में नाइट्रोजन गैस बहुत सारा प्रेजेंट है, लेकिन पौधे जिस तरह कार्बन डाइऑक्साइड एयर से एब्जॉर्ब कर सकते हैं उस तरह नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब नहीं कर सकते। नाइट्रोजन उन्हें सॉल्यूबल फॉर्म में चाहिए होता है, वे इसे मिट्टी से ही एब्जॉर्ब करते हैं, इसलिए मिट्टी को नाइट्रोजन रिच बनाना जरूरी है। इसीलिए फार्मर्स फर्टिलाइजर का इस्तेमाल करते हैं। They need nitrogen in a soluble form. पौधों को नाइट्रोजन घुले हुए फॉर्म में चाहिए, सॉल्यूबल फॉर्म में चाहिए। The bacterium called Rhizobium can take atmospheric nitrogen and convert it into a usable form. Bacterium bacteria का सिंगुलर फॉर्म है। एक बैक्टीरिया को बैक्टीरियम कहते हैं और बैक्टीरिया बहुत सारे बैक्टीरियम को मिला के बनता है। बैक्टीरिया प्लूरल है। तो एक बैक्टीरियम है जिसका नाम राइजोबियम होता है, वो एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन लेके उसे सॉल्यूबल फॉर्म में कन्वर्ट करके मिट्टी में छोड़ देता है। लेकिन राइजोबियम के साथ दिक्कत क्या है कि Rhizobium can not make its own food. Rhizobium चूंकि बैक्टीरिया है इसलिए वह अपना खाना खुद नहीं बना सकता। So it often lives in the root of gram, peas, moong, beans and other legumes and provide them with nitrogen. यह राइजोबियम बैक्टीरिया फली वाले पौधों के जड़ों में पाया जाता है, जिन्हें हम लेग्यूमिनस प्लांट कहते हैं, उनकी जड़ों में ये बैक्टीरिया पाया जाता है। ये बैक्टीरिया अपना खाना खुद नहीं बना सकता, इसलिए उन प्लांट्स पे डिपेंड होता है फूड के लिए और इन टर्न बदले में उन प्लांट्स को नाइट्रोजन प्रोवाइड करता है। और आप ये बात जानते होंगे कि ये चना, मटर, मूंग, इन सब में नाइट्रोजन बहुत सारा प्रेजेंट होता है। In turn the plants provide food and shelter to the bacteria. इस नाइट्रोजन के बदले प्लांट उस राइजोबियम बैक्टीरिया को शेल्टर देता है, रहने के लिए घर देता है और खाना भी देता है। They thus have a symbiotic relationship. इसीलिए लेग्यूमिनस प्लांट्स में और राइजोबियम बैक्टीरिया में एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, दोनों एक साथ रहते हैं, एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं। This association is of great significance for the farmer. Rhizobium bacteria का और इन लेग्यूमिनस प्लांट का ये जो एसोसिएशन है, ये जो रिलेशनशिप है, ये किसानों के लिए बड़े महत्व का है, बड़ा सिग्निफिकेंट है। They can reduce the use of nitrogenous fertilizer where leguminous plants are grown. जहाँ पे इस तरह के लेग्यूमिनस प्लांट्स उगाए जाते हैं जिनमें राइजोबियम बैक्टीरिया होता है, वहाँ का सॉइल राइजोबियम बैक्टीरिया एनरिच कर देता है, नाइट्रोजन से भरपूर कर देता है और उस सॉइल में फिर फर्टिलाइजर का इस्तेमाल करना नहीं पड़ता किसानों को, क्योंकि सॉइल में ऑलरेडी बहुत सारा नाइट्रोजन होता है। दूसरे फसल के लिए most of the pulses, dals are obtained from leguminous plants. Pulses में बहुत सारा नाइट्रोजन होता है और ये पल्सेस इसी तरह के लेग्यूमिनस प्लांट से पाए जाते हैं जिनमें ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है राइजोबियम बैक्टीरिया के साथ। In this chapter you learn that most of the plants are autotrophs. इस चैप्टर में हमने सीखा कि ज़्यादातर जो प्लांट हैं वो ऑटोट्रॉप्स हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं। Only a few plants are parasitic और सेपरोट्रॉपिक। कुछ ही ऐसे प्लांट हैं जो दूसरे प्लांट के ऊपर डिपेंड होते हैं या फिर सड़े गली चीज़ों से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं। They derive nutrition from other organisms. Parasitic और सेपरोट्रॉपिक प्लांट दूसरे ऑर्गेनिज्म से अपना न्यूट्रिशन ऑब्टेन करते हैं। All animals are categorized as heterotrophic since they depend on plants and other animals for food. जितने भी जानवर हैं उन सभी को हेटेरोट्रॉपिक कहा जाता है, हेटेरोट्रॉप्स कहा जाता है, क्योंकि वे दूसरे पौधे और दूसरे जानवरों पर फूड के लिए, खाने के लिए डिपेंडेंट होते हैं, निर्भर होते हैं। Can we say that insectivorous plants are partial heterotrophs? क्या हम कह सकते हैं कि जो इंसेक्टिवोरस प्लांट है वो आंशिक रूप से पार्शियली आधा हेटेरोट्रॉपिक है? तो हाँ, हम ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि इंसेक्टिवोरस प्लांट में क्लोरोफिल होता है, वो अपना खाना खुद बनाते हैं, लेकिन उनकी न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाती, इसलिए उन्हें कीड़ों को पकड़ के, इंसेक्ट्स को पकड़ के अपना न्यूट्रिशन का रिक्वायरमेंट पूरा करना होता है। इसलिए उन्हें हम पार्शियल हेटेरोट्रॉप्स, आंशिक रूप से हेटेरोट्रॉप, आधे हेटेरोट्रॉप्स कह सकते हैं।
तो इसी के साथ ख़त्म होता है आपका पहला चैप्टर साइंस का। मुझे उम्मीद है आपको ये अच्छा लगा होगा। अगर आपका कोई भी सवाल है इसके बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे चैप्टर टू के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।